चलिए, तो आज हम लोग revit architecture का दसवां लेक्चर लेने जा रहे हैं। टेंथ लेक्चर आज है हमारा, और आज के लेक्चर में हम लोग सीखेंगे how to create the stairs. Stairs हमारे लिए बेहद ज़रूरी है। फ़िलहाल तो हम लोग बेसिक बेसिक स्टेयरकेस सीखेंगे, सिंगल स्टोरी यानी ज़मीन से लेकर के एक रूफ तक, यानी फर्स्ट फ्लोर मतलब बोल सकते हो, है ना, सिंगल स्लैब तक देखेंगे सिंपल सा। उसके बाद हम लोग मल्टी स्टोरेज बिल्डिंग में कैसे क्रिएट करना है उसको देखेंगे। सबसे पहले हम लोगों को टेक्निक को समझना होता है कि हम लोग एक्चुअली स्टेयरकेस लेते कैसे हैं, बाय डिफ़ॉल्ट कैसा दिया हुआ है और हम कस्टमाइज्ड स्टेयरकेस कैसे ले सकते हैं। तो आज उन सारे चीज़ों के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, है ना। तो किसी भी तरह से कोई परेशानी आती है तो ज़रूर पूछिएगा। ओके, क्या हुआ, कल दो ही लोग थे इसलिए मैंने थोड़ा सा कम लिया था, फास्ट फास्ट में लेके थोड़ा सा ग्लांस दिखाया था मैंने। और एक और एरर आ गया कि रिकॉर्डिंग चालू करना मैं भूल गया था, तो आज जो होगी वो रिकॉर्डिंग भी होगी और ज़्यादा चीज़ें हम लोग आज कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहली बात क्या है कि मैंने यूनिट वगैरह सब कुछ सेट कर लिया है। यहाँ से देख लीजिएगा, मैंने मीटर ले लिया है, टू डेसिमल प्लेसेस ले लिया है, यूनिट सिंबल मैंने मीटर में ले लिया है, ये सारे चीज़ें हमने क्रिएट कर लिया है। अब ओके कर देता हूँ। अब हम स्टेयरकेस बनाना स्टार्ट करते हैं। तो जैसे ही आप यहाँ पर लेते हो स्टेयर्स, और स्टेयर्स बाय कंपोनेंट होता है और एक होता है स्टेयर बाय स्केच, तो हम दोनों देखेंगे और दोनों में एडिटिंग करना भी सीखेंगे, ठीक है। तो चलते हैं। सबसे पहले तो रन, जैसे ही आप स्टेयर्स लेते हो, मॉडिफाई एंड क्रिएट स्टेयर्स में जाके ये आपका रन जो है ऑन रहता है। और उसके बाद आप क्या कर सकते हैं कि आराम से ले सकते हो बाकी का काम। यहाँ पे देखिएगा रन रहा, मैं इधर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ रहा है। मैं जूम कर लेता हूँ थोड़ा सा। तो ये सारी चीज़ें हमारी आ चुकी हैं। आप चाहेंगे यहाँ पे क्लिक कर दीजिए और जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, राइट क्लिक कीजिए, कैंसिल कीजिए, एक बार और राइट क्लिक कीजिए, कैंसिल कीजिए। अभी देखिएगा आप पे डिपेंड करता है नंबर ऑफ स्टेयरकेस या नंबर ऑफ एक्चुअली राइज कितना चाहते हो, ट्रेड कितना चाहते हो। So you can increase and decrease, तो अपने हिसाब से वो साइज़ वगैरह कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे सपोज मैं 1.5 मीटर का चाहता हूँ, और ये डिपेंड करता है आपके राइज एंड ट्रेड पे और आपका लेवल कितने हाइट पे बना हुआ है। जैसे कि नॉर्मली अगर हम लोग देखेंगे तो एक जो है हमारा ये यहाँ से यहाँ तक ही जाने वाला है। आप इसको एडिट कीजिए थोड़ा सा, मैं इसको ओके कर देता हूँ स्टेयरकेस को। फिर बाद में मैं लेवल की हाइट जो है थोड़ा कंट्रोल करता हूँ, you know यहाँ पे तीन मीटर का ही रखता हूँ। ये हमारा देख लीजिए बाय डिफ़ॉल्ट इतने में आ गया है। और मैं अगर चाहूँ तो यहाँ से थ्री डी व्यू में चला जाता हूँ, तो आप देख सकते हैं हमारा एक सिंपल सा स्टेयरकेस बन के तैयार हो चुका है। और मैं इसको हाइड कर देता हूँ, राइट क्लिक करके यहाँ से हाइड इन व्यू एलिमेंट्स को हाइड कर देते हैं। फिर यहाँ से राइट क्लिक करके ये रहा एलिमेंट को हाइड कर दिया। And here we have a simple staircase. मैं यहाँ पे क्लिक करके इसको शेडेड में क्रिएट कर देता हूँ। अब ज़रा सा इन चीज़ों के बारे में जान लेते हैं, किसको किसको एक स्टेयरकेस में क्या-क्या होता है, सो हम जानेंगे, ठीक है। तो देखिएगा सबसे पहली चीज़ एक स्टेयरकेस में क्या-क्या होता है सो देख लेते हैं। जैसे कि हम इसको बोलते हैं राइज़र, इसको ट्रेड बोलते हैं, इसको सपोर्ट बोलते हैं, या फिर स्ट्रिंग, स्ट्रिंगर बोल सकते हैं। ये हमारा क्या हो गया, बलुस्टर हो गया, ये हमारा हैंड रेल हो गया, अगर बीच में रहेगा तो मिडिल रेल हो गया, बॉटम में रहेगा तो बॉटम रेल हो गया। और ये जो थोड़ा सा दिख रहा है आपको न, हमारा ये ट्रेड में, तो इसको नोजिंग बोलते हैं, नोजिंग। बस इतना ही चीज़ें हैं इसमें जानने के लिए। और अगर आप चाहते हैं अलग टाइप से लेना तो भी ले सकते हैं, है ना। तो देखते हैं ये हमारा एक सिंपल सा हो गया है। अब अलग सा देखते हैं, फिर से मैं लेवल वन में चला जाता हूँ। यू कैन सी यहाँ पर एक सिंपल सा स्टेयरकेस आ चुका है। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो देखिएगा नंबर ऑफ स्टेयरकेस यहाँ पर अगर आप बीस ले लेते हो, बीस ले लो तो ऑटोमेटिकली, वन सेकेंड, तो यहाँ पे थोड़ा सा जितना ही फिट बैठेगा उतना ही ऑटोमेटिक लेगा। राइजर का साइज देख लो पॉइंट फिफ्टीन का है और ट्रेड का जो होगा वो पॉइंट ट्वेंटी फाइव ले लिया है बाय डिफ़ॉल्ट। ये हमारा स्टैंडर्ड ले लिया है, नो प्रॉब्लम, आप नाइनटीन ही रहने दो इसको, इट्स वेरी सिंपल. ये हो गया हमारा पॉइंट फिफ्टीन का, हमें पता ही है स्टैंडर्ड होता है हमारा पॉइंट फिफ्टीन का राइजर और पॉइंट ट्वेंटी फाइव का उसका ट्रेड होता है, ये बाय डिफ़ॉल्ट होता है, ठीक है। ये हो गया सिंपल सा। अब फिर से देखते हैं, स्टेयर लिया, स्टेयर में लेने के बाद आप इसको ले सकते हो, ये ले लिया, इसको क्लिक किया, देखिए यहाँ पे सेंटर से है, लेफ्ट से है, राइट से है, ये सारी चीज़ें हम लोग ले सकते हैं, you know, है ना। तो इससे पहले ज़रा सा मैं इस पे ही बताना चाहता हूँ। ये तो हो गया सिंपल सा। अब मैं क्या करता हूँ जी, मैं यहीं पे क्लिक करता हूँ, फिर यहाँ पे मैंने क्लिक किया एंड देन गए इधर से मैं पांच सीढ़ी ले लिया इधर और इधर जाता हूँ मैं। यू कैन सी हियर, आप यहाँ पे जहाँ पे क्लिक करेंगे वहाँ से आपका लैंडिंग देखो आ चुका है। यहाँ से देख लो ये हमारा लैंडिंग आ गया, अजीब सा आ गया है ना देखो। तो ये हमारा एक्स्ट्रा थोड़ा सा बढ़ गया है, तो we don't want this portion.
ये जो पोर्शन है हमें नहीं चाहिए, ये एक्स्ट्रा आ गया हमारा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, है ना। तो ये हमें नहीं चाहिए, तो हमें क्या करना होगा, तो फिर से मैं क्या करता हूँ, इसको ओके करना चाहें तो ओके कर दीजिए, नो प्रॉब्लम। अब मैं फिर से क्या करता हूँ, फिर से लिया स्टेयर, और स्टेयर में जाने के बाद लेता हूँ रन, रन में जाने के बाद ये ले लिया, उसके बाद यहाँ पे क्लिक किया, एंड you can see यहाँ पे आप क्लिक करो। क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ ऑप्शन एक मिलेगा हम लोगों को, आप चाहो तो राइट, आप चाहो तो लेफ्ट। अगर इस साइड चाहिए तो लेफ्ट वाला ले लो, नो प्रॉब्लम। देखो यहाँ पे क्लिक करेंगे लेफ्ट में आ जाएगा, नो प्रॉब्लम। और थोड़ा सा मैं इसको क्या करता हूँ, ओके करके और मैं इसको थोड़ा मूव कर देता हूँ, किधर तो मूव कर दिया, ठीक है। अगर आपको लेफ्ट में चाहिए तो लेफ्ट ले लो, राइट में चाहिए तो राइट में ले लो। You can see here, देख लो यहाँ पे कितना शानदार तरीके से आ गया हमारा, ठीक है ना। It's very very simple you know, ठीक है। ये हो गया। फिर से मैं लेवल वन में चला जाता हूँ और देखते हैं क्या दिया हुआ है। मैंने स्टेयर लिया, स्टेयर के बाद देख लो यहाँ पे यही वाला लिया है मैंने, पहला वाला। यहाँ पे क्लिक किया, फिर ऐसे जाऊँगा, फिर यहाँ से लेफ़्ट नहीं, मुझे राइट साइड में चाहिए तो मैं राइट ले लेता हूँ, राइट ले लिया, यहाँ पे क्लिक किया, फिर ये दो गया, मैं यहीं पे क्लिक करता हूँ, फिर से यहाँ पे क्लिक करूँगा एंड then ये रहा हमारा total. So number of stairs उतने ही रहेंगे, राइज़र का साइज़ भी उतना ही रहेगा, ट्रेड का साइज़ भी उतना ही रहेगा, बस यहाँ पे दो लैंडिंग ऐड हो चुका है, ठीक है। तो इस तरह से हम एक सिंपल सा स्टेयरकेस बना सकते हैं। हम ओके करना चाहिए यहाँ से, तभी वो आएगा, नहीं तो नहीं आने वाला है, ठीक है। ये रहा हमारे कुछ चीज़ें जिसके बारे में हमें बताना था। अब ज़रा सा देखते हैं आगे का, छोटे-छोटे चीज़ें हैं, मैं डिटेल में बताऊंगा आज, ये सारी चीज़ें बताऊंगा, इसके पैरामीटर्स को कैसे चेंज करना है ये भी बताऊंगा, वो सारी चीज़ें आप देखिएगा गौर से। फिर से मैं जाता हूँ यहाँ पे, ये रहा हमारा स्टेयर्स। स्टेयर्स में जाने के बाद अब ऐसा ही हो गया, ठीक है, अभी इतना ही लेते हैं इसमें। अभी देखो यहाँ पे ले लेता हूँ मैं, इसको क्लिक कीजिए, यहाँ पे राइट या लेफ्ट या सेंटर, जब भी आप सर्कुलर लीजिए तो सेंटर लेना ही बेहतर रहता है, सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस। आप कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं, you know. देखिए यहाँ पे एक मैसेज आपको आएगा, you can see here. आप ज़रा सा देखिएगा, इसमें आपको क्या बताता है, नंबर ऑफ स्टेयरकेस कितना है ये बताएगा आपको, कितना रिमेनिंग है, ऐसा करके कर सकते हैं, ठीक है। सो आप कहीं से भी स्टार्ट कीजिए, यहाँ से स्टार्ट करना है। ये देखिए नंबर ऑफ स्टेयरकेस आ चुका है, यहाँ से हम ओके कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम, ये रहा, ठीक है। और इस तरह से हम इसको भी बना लिए। फिर यहाँ से थ्री डी में चले जाइए, you can see here, ये भी आ चुका है हमारा। It's very simple.
आराम से हो गया। फिर से मैं लेवल वन में चला जाता हूँ। लेवल वन में जाने के बाद ये रहा हमारा स्टेयर्स। स्टेयर्स में जाने के बाद फिर से ये बाजू वाला ले लेता हूँ। यहाँ पे जाने के बाद आपको अपने हिसाब से डिसाइड करना है कितना जाना है कितना नहीं है ना। So we can see here, click कीजिए, यू कैन सी, ये देख लो। आप चाहें तो इधर से भी ले सकते हैं, आप चाहें तो इधर से भी ले सकते हैं, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। इसमें एक ही डायरेक्शन है, है ना, हम उसको चेंज भी कर सकते हैं, वो भी बताऊंगा आपको। यहाँ से ऐसा लेना है ले लीजिए, and this is what I want. आप जब भी इसको क्लिक करेंगे, यहाँ पे देख लीजिए एक एरो आएगा जिसकी मदद से हम लोग क्या कर सकते हैं, इसके साइज़ को बड़ा या छोटा कर सकते हैं, you know इस तरह से कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। यहाँ पे अगर मैं सेलेक्ट करता हूँ, इधर से आप बढ़ाएंगे तो पीछे से कम हो जाएगा, देखो यहाँ से कम हो जाएगा, क्योंकि उतना ही है, हम स्लैब के हाइट तो नहीं बढ़ा रहे, है ना। देख लो, आप इधर से करोगे तो ऊपर से कम हो जाएगा, लोकेशन हम एडजस्ट कर सकते हैं इससे। इस एरो, एरो को पकड़ के हम इसके साइज़ को बढ़ा सकते हैं, विड्थ को बढ़ा सकते हैं, you know ये रहा फ्लेक्सिबिलिटी इसमें कमाल की है। उसके बाद ज़रा इसमें देखते हैं, ये हमारा है, इसको ये देखो डायरेक्ट यहाँ पे लेने के बाद हमें क्या करना है, क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद देखिए इसमें कुछ ऑप्शंस हैं जो हमें फॉलो करना होगा, देखना पड़ेगा। देखिए दोनों सीढ़ियों को आप देखिए, यानी दोनों ट्रेड को ज़रा गौर से देखिए, इसको और इसको, और इधर से भी इसको और इसको, ये जो चार सीढ़ियां हैं वो दोनों पैरेलल पैरेलल में दिख रही हैं। और बाद में देखिएगा यहाँ से लेकर वो धीरे धीरे मैनेज करते चला गया है, बैलेंस करते चला गया है, ठीक है। तो अगर आप इसमें कोई चेंजेस करना चाहते हैं, हालांकि आप विड्थ वगैरह बढ़ा सकते हैं, अगर इधर से बढ़ाएंगे तो नीचे से कम होगा, you know देख रहा है आपका, और अगर नीचे से बढ़ाते हैं तो ऊपर से कम होगा, you can see here, but nothing to worry, हम नंबर ऑफ स्टेयरकेस उतना ही रहेगा, आप चाहें लोकेशन चेंज कर सकते हैं, ओके। अब ज़रा सा देखते हैं इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं सेटिंग में। यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लीजिए, सेलेक्ट करने के बाद देखिएगा यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, पैरेलल थ्रेड यहाँ पर दो दिया हुआ है, यहाँ पे मैं कर देता हूँ चार, और इधर आ जाइए आप, ये देखो तो अभी जो दो था अभी देखिएगा यहाँ पर हमारा चार हो चुका है, यानी ये दो सीढ़ियाँ बढ़ चुकी हैं, यहाँ से लेकर के यहाँ तक हमारा चार सीढ़ी हमारा पैरेलल हो चुका है। और यहाँ पर फिर अभी गौर से देखिएगा, यहाँ पर हमारे दो सीढ़ियाँ ही पैरेलल हैं। तो मैं फिर से इसको सेलेक्ट करूँगा, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देख लो दो है, तो यहाँ पे मैं फिर से इसको चार कर देता हूँ, तो ऊपर भी यहाँ पे देखिएगा ओके, तो यहाँ पर फिर से आपके चार स्टेयरकेस पैरेलल हो चुके हैं, ठीक है। और इसमें क्या-क्या है जी ऑप्शन, मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पे रन, यहाँ पर आप चेंज कर सकते हैं, हालांकि अभी तो ज़रूरत भी नहीं है हमें, अगर मैं लेफ़्ट लेता हूँ तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि ये ऑलरेडी बन चुका है हमारा।
और टॉप हाइट जो है तीन मीटर की है, क्योंकि हमारा जो स्लैब होने वाला है वो तीन मीटर में होने वाला है, इसलिए तीन मीटर में दिखा रहा है आपको। और देखिएगा एक्सटेंड बिलो वगैरह कुछ भी नहीं करना, बिगिन विथ राइजर, राइजर के साथ में शुरू किया गया है। अब यहाँ पर ज़रा सा देखिएगा, एक और ऑप्शन यहाँ दिख रहा है हम लोगों को, ये देखिए वाइंडर स्टाइल। अगर देखिए यहाँ पे दो तरीके दिए होते हैं, ये देखो सिंगल पॉइंट है और सिंगल पॉइंट में जाने के बाद अगर आप बाहर आते हो तो देखिए कैसा आ रहा है। सो ये हर जो देखिए उसका डायरेक्शन जो है सिंगल पॉइंट कहीं ना कहीं जा कर के ये मर्ज होगा, यानी इंटरसेक्ट होगा। तो ये हमें नहीं चाहिए। ज़्यादातर ऑप्शन, ज़्यादातर टाइम हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से आपको बैलेंस्ड ही रखना है, यानी जो भी रहेगा सब इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड रहेगा एंड बैलेंस्ड रहेगा। तो ये ऑप्शन हम लोगों को काम आता है, ठीक है। ज़रा इसको मैं थ्री डी में जाके देख लेता हूँ, ओके कर देता हूँ इसको, तो ये हमारा देख लो आ गया है। थोड़ा स्लो होता है क्योंकि बहुत सारे ऑपरेशंस करने होते हैं इसमें। हियर वी हैव, ये देख लो, आई बात समझ में। अभी मैं बताऊंगा हर चीज़ कैसे एडिट करना है। सो फिर से मैं लेवल वन में चला जाता हूँ। एक जो बच गया हमारा स्टेयर ले लिया, स्टेयर में जाने के बाद ये लो, ये लेने के बाद आपको देख लो कल जो नहीं आ रहा था आज आ रहा है। यहाँ पे आप क्लिक कर लीजिए और क्लिक करने के बाद ये देख लो टोटल इस तरह से आने वाला है। और आप यहाँ से can select and then we can reduce the width and है ना, इस तरह से आप कर सकते हैं। फिर यहाँ से आप इसको भी थोड़ा सा रिड्यूस कर सकते हैं, फिर आप इसको पकड़ के इसको भी रिड्यूस कर सकते हैं, you know, and this is the way. अब यहाँ पर भी उसी तरह से देख लीजिए सिक्सटीन नंबर ऑफ सिक्सटीन, तो यहाँ पे जो ट्रेड का जो विड्थ है वो बढ़ गया भैया हमारा, देख लो है ना। तो यहाँ हमारा अपने आप बैलेंस हो गया। एक्चुअल अच्छा उतना ही लिया है क्या, ठीक है, ये दिख रहा है, मतलब जूम करने के बाद दिख रहा है ऐसा, ठीक है, बढ़ा नहीं है, बिल्कुल उतना ही है। और आप अगर यहाँ पे क्लिक करते हैं तो ये देखो पीछे से हमारा कम हो रहा है, ठीक है। फिर आप अगर इधर से खींचोगे तो इधर से जाने के बाद ये देखो आगे से कम हो जाएगा, ठीक है। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं, आप इसके विड्थ को कम कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें मैं अभी आपको डिस्कस करके बताने वाला हूँ। अब ज़रा सा गौर से देखिएगा, यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, फिर यहाँ से मैं सिंगल पॉइंट ले लेता हूँ। सिंगल पॉइंट में देखिए इसका डिज़ाइन कैसा चेंज हो जाता है, हर एक का डायरेक्शन देखो कहीं ना कहीं जाके वो टच होगा, है ना, ये सब। तो हमें सिंगल पॉइंट वाला ऑप्शन को बिल्कुल भी नहीं रखना है। अब यहाँ से जाने के बाद आपको करना है बैलेंस्ड, और ये हमारा बैलेंस हो गया। अब ज़रा सा देखिएगा, जिस तरह से हमने पिछले वाले टाइप में किया था, यहाँ पर भी वो टाइप हम यूज़ कर सकते हैं।
जैसे कि ये दोनों सीढ़ी हमारे पैरेलल हैं, आप अगर चाहते हो कि यहाँ तक आपके पैरेलल हो जाए तो आप कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम। सेलेक्ट कीजिए, यहाँ पर देखो ट्रेड जो दिया हुआ है, यहाँ पे चार ले लो और ये देखो, अब I am sorry लगता है ये कुछ ज़्यादा ही हो गया है, तो यहाँ पे मैं तीन लेके देखता हूँ, थ्री इंटर, ये देख लीजिए तो तीन जो है हमारा बैलेंस हो चुका है। अच्छा चार भी हो सकता है हमारा, लेट चेक इट. मैं क्या करता हूँ, फोर और इंटर कर दिया एंड then बाहर की तरफ, ये नहीं हो रहा है, कुछ ज़्यादा ही हो रहा है, ठीक है। तो तीन हमारा मुश्किल से हो रहा है और इधर दो ही होगा क्योंकि यहाँ पे जगह ही नहीं है उस तरह से करने के लिए, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हो। अगर मैं यहाँ पे ओके कर देता हूँ, अब ओके करने के बाद ज़रा सा देखिएगा कि ये कैसा दिखेगा। So it's very very simple you know. फिर यहाँ से आप इधर जाके देख सकते हो, इधर वाला है किधर गया भैया, ये देखो कैसा लग रहा है, इट्स वेरी फैंटास्टिक वे। हर ये तो हो गया हमारा रेडीमेड, ये क्या हो गया हमारा रेडीमेड स्टेयरकेस जो revit में दिया हुआ है। अगर इसके अलावा भी बनाना रहे तो आप कैसे बना सकते हो ये भी मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। तो चलते हैं थोड़ा सा और इसमें क्या-क्या ऑप्शन दिया हुआ है उसको देखेंगे। डबल क्लिक करता हूँ, ज़रा सा इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ और सिलेक्शन के बाद देखिएगा एक और ऑप्शन हम लोगों को मिलता है। आ, यहाँ पे लेने के बाद वन सेकेंड इसको मैं सेलेक्ट किया और यहाँ पे कल जो रेडियस वाला था यहाँ पे राउंड करने वाला वो किधर गया भैया हमारा, टोटल मैंने सेलेक्ट कर लिया है एंड then अच्छा ठीक है उसके बारे में भी जानेंगे हम लोग। यहाँ नहीं दिख रहा है हमारा रेडियस, रेडियस नहीं दिख रहा है ना, उस दिन लिए थे ना हमने, ओके नहीं दिख रहा है, ठीक है ठीक है देखेंगे उसको कभी। चलिए तो ये तो हमारा हो गया है सिंपल से स्टेयरकेस। हम इसकी मदद से ये देख लो कैसे बना सकते हैं। सो इट्स वेरी सिंपल, ऐसा ले लिया, ऐसा ले लिया, लेफ्ट लिया, राइट लिया, स्पाइरल लिया, इधर से लिया, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, और ये इस तरह से हमने तो कर दिया है। ओके, अब ज़रा सा हमें क्या करना है, कुछ एडिटिंग करनी है। जैसे कि हम चाहते हैं कुछ एडिटिंग करना, you know. अब हमें हर बार तो इस तरह का सीढ़ी नहीं चाहिए, हमें हर बार तो इस तरह का स्टेयरकेस नहीं चाहिए, है ना। तो फिलहाल क्या है, बलुस्टर या रेलिंग को मैं डिलीट कर देता हूँ। आप चाहें तो हटा सकते हो, डायरेक्ट सेलेक्ट करके डिलीट कर दीजिए, या तो फिर आप क्या कर सकते हैं, इसको सेलेक्ट कीजिए, कंट्रोल प्रेस कीजिए, इसको सेलेक्ट कीजिए, I am sorry गलती हो गई, इसको सेलेक्ट कीजिए, कंट्रोल प्रेस करके इसको लीजिए और यहाँ से आप डिलीट कर सकते हो, नो प्रॉब्लम, ठीक है। आप हाइड भी कर सकते थे, नो प्रॉब्लम। जैसे कि मैंने क्या किया, इसको सेलेक्ट किया और कंट्रोल इसको सेलेक्ट किया।
और हम अगर एडिट टाइप में जाके करेंगे तो भी होता है, मैं बताने वाला हूँ। फिर अभी फ़िलहाल के लिए मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। अब देखिएगा सर जी, मैं इन सबको थोड़ा सा डिलीट कर रहा हूँ, है ना, बाद में देखते हैं। एक चीज़ एक बार हम लोग पूरा सीख जाएंगे, उसके बाद सारी चीज़ें हम लोग अप्लाई करके देखेंगे। तो इसमें देख लीजिए क्या-क्या है क्या-क्या नहीं है, मैं सारी चीज़ें आपको बताने वाला हूँ। अगर मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ से मैं एडिट टाइप में जाता हूँ। एडिट टाइप में जाने के बाद देखिएगा सर जी, यहाँ पर राइज़र की हाइट दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है आप देख सकते हो, 0.19, ठीक है। आप यहाँ तो चेंज कर ही सकते हो, 0.15 कर सकते हो, नो प्रॉब्लम, और इंटर कर दो तो जो भी आएगा वो 0.15 के हिसाब से ही आएगा। अगर मैं अप्लाई करता हूँ तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली अपडेट हो जाता है, you know, है ना, यहाँ पर अपडेट हो जाता है। अब देखिए पहले थोड़ा सा मोटा दिख रहा था, अभी देखो पतला पतला दिख रहा है थोड़ा सा। या इसको सेलेक्ट कीजिए, फिर यहाँ से एडिट टाइप में जाइए। अब देखिए बाय डिफ़ॉल्ट आ चुका है इतना, और मैक्स मिनिमम थ्रेड डेप्थ जो लिया गया है ये हमारा 0.25। यहाँ पे एक्चुअली जो है डेप्थ नहीं बोल सकते इसको, विड्थ बोलने वाले। अच्छा ठीक है, यहाँ पर जो ये विड्थ जो दिया गया है वो यहाँ से यहाँ तक का है टोटल, आप देख सकते हो उसको, you can see जो दिया हुआ है ये टोटल सीढ़ी की विड्थ है, ये जो दिया हुआ है वो। आप इसको भी बढ़ा सकते हैं, suppose you want eight point one point two metre, then देखिएगा मैं अप्लाई करता हूँ, है ना, ये बढ़ा क्या, वन सेकेंड, भले अपडेट हुआ कि नहीं हुआ थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। लेवल वन में जाता हूँ मैं और ज़रा सा मैं इसको चेक करता हूँ यहाँ एनोटेट से, और ये ले लिया मैंने इसको यहाँ से यहाँ तक, 1.5 का लिया था ना मैंने लास्ट टाइम, अच्छा ठीक है, हाँ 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 हाँ, वन, वन सेकेंड है, तो फिर से मैं जाता हूँ थ्री डी में, देखते हैं ये हमारा 1.5 का था। आ, यहाँ तो कुछ नहीं है। एडिट टाइप में जाता हूँ, एडिट टाइप में जाने के बाद ये 1.2 ये तो होना चाहिए था, अच्छा ठीक है देखते हैं, नो प्रॉब्लम। बाय डिफ़ॉल्ट इतना बाय इतना का दिया हुआ है। अब ज़रा सा देखिएगा सर जी, हम इसमें जाते हैं, थोड़ा सा देख लो ये क्या है, 50 M M tread, 13 M M riser. अगर आप यहाँ पे जाते हो रन टाइप, तो इसमें भी हम लोगों को कुछ भी नहीं करना। अगर आप चाहें तो यहाँ से मटेरियल वगैरह चेंज कर सकते हो। यहाँ पर जाने के बाद आप क्लिक कीजिए ट्रेड मटेरियल, राइज़र मटेरियल, तो आप देखिए मैं अभी तुरंत बदल के दिखाता हूँ। जैसे कि ये ले लिया मैंने, आ, नीचे की तरफ यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दिया गया है, तो आप ले सकते हो। यहाँ पे मैं वुड का लेना चाहता हूँ, ये ले लिया मैंने और अप्लाई कर दिया और ओके कर दिया। अब ज़रा सा मैं क्या करता हूँ जी, यहाँ से मैं रियलिस्टिक करता हूँ, तब जाके आपको दिखाई देगा। तो सेव करने की ज़रूरत नहीं है। देख लीजिएगा सर जी, अब मैंने वुडन लिया तो यहाँ पर वुडन आ चुका है, ठीक है। और बहुत सारी चीज़ें हैं, मैं दिखाता हूँ। इसको सेलेक्ट किया मैंने, एडिट टाइप में गया और एडिट टाइप में जाने के बाद आ, यहाँ पे जाएंगे रन टाइप में। रन टाइप में जाने के बाद ये जो छोटा सा बटन है उस पर क्लिक करना है और उस पर क्लिक करने के बाद अगर आप चाहें तो यहाँ से और भी चेंज कर सकते हो। वुड नहीं चाहते हैं आप तो थोड़ा सा इधर जाइए और इधर में जाने के बाद आप पेंट ले सकते हैं, और नहीं तो टेक्सटाइल्स वगैरह, या तो फिर इधर कौन सा लेंगे, मशीनरी में वगैरह में क्या ले सकते हैं हम लोग, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पे। तो फिर हम लोग क्या करेंगे, टेक्सटाइल्स में कारपेट, यस कारपेट लेके देखता हूँ मैं। डबल क्लिक किया, अप्लाई किया, ओके किया, यहाँ से देख लो तो इस तरह का कारपेट जैसा मटेरियल चेंज हो चुका है हमारा, ठीक है। अब देखिएगा सर जी, यहाँ पर ये नोजिंग लेंथ वगैरह भी हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। मैंने इसको सेलेक्ट किया, फिर एडिट टाइप में गया, यहाँ से देखिएगा रन टाइप में जाता हूँ। रन टाइप में जाने के बाद इस छोटे वाले बटन पे क्लिक किया मैंने, और ज़रा सा देखिएगा अगर ट्रेड नहीं चाहिए तो यहाँ पे चेक मार्क है ना, अगर ट्रेड ही गायब कर दें तो ये देखो कैसा हो गया, ट्रेड आपका गायब हो गया। <laughs> ये देखो, तो ऐसा तो कभी पॉसिबल ही नहीं है। आप सीढ़ी लो और ट्रेड नहीं रहे तो क्या मतलब इसका। <laughs> ठीक है, फिर से मैं क्या करता हूँ, रन टाइप में जाता हूँ, यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद फिर से ट्रेड को ऑन कर दो, है ना। और इस बार मैं क्या करता हूँ, राइजर को ऑफ कर देता हूँ, ओके कर दीजिए। कई बार ऐसा हो सकता है, ऐसा कई बार हो सकता है कि सिर्फ ट्रेड रहे, है ना, कई बार ऐसा होता है, है ना, बट राइजर नहीं रहेगा चलेगा, लेकिन ट्रेड तो होना चाहिए भाई, पैर आदमी कहाँ रखेगा, ठीक है। तो ये देख लो हमारा आ चुका है। फिर से अगर लेना है सेलेक्ट कीजिए, एडिट टाइप में जाइए, एडिट टाइप में जाने के बाद फिर से मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ। ये ऑप्शन बहुत ज़रूरी है, आपको हमेशा ध्यान रखना है, ठीक है। आप ज़रा सा इस पोर्शन को जाके रट लीजिएगा, क्योंकि एडिटिंग के लिए ये बड़ा ही कमाल का है, ठीक है।
और इसमें से रन टाइप जो है वो तो एकदम वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। तो फिर से मैं यहीं पर जाता हूँ, उसके बाद देखो सारी चीज़ें हैं। फिर से राइजर आपको ऑन करना है, ऑन कर दीजिए, अप्लाई कर दीजिए, फिर से वापस आ चुका है, ओके ना। अब ज़रा सा देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन है स्लेंटेड का। स्लेंटेड का मतलब ये होता है कि थोड़ा सा ये टेपर आ जाता है, भले दिखता नहीं है यहाँ पे, लेकिन थोड़ा सा ये स्लाइटली टेपर आ जाता है, है ना। यहाँ से पता तो नहीं चल रहा बट आता है, वो दिया स्लेंट हो जाता है, थोड़ा सा टेपर हो जाता है। खैर उसके बाद ये थोड़ा सा अंदर की तरफ चला जाता है, ये पूरी तरह से 90 डिग्री नहीं रहता, ये देखो थोड़ा सा अंदर की तरफ स्लेंटेड हो गया है, ओके ना, पूरी तरह से 90 डिग्री नहीं रहता है। अगर मैं फिर से जाता हूँ, सेलेक्ट किया, एडिट टाइप में जाता हूँ, यहाँ से रन टाइप में गया, इधर जाके क्लिक करो, स्लेंटेड को अनचेक कर दो, है ना, और यहाँ से अप्लाई करो, ओके करो। थोड़ा सा मतलब कुछ भी फर्क नहीं पड़ रहा है तो, लेकिन होता होगा, यहाँ पे दिख नहीं रहा है बट दिया है तो होता ही होगा। यहाँ पे एडिट टाइप में गया, फिर यहाँ पर जाता हूँ, इस पर क्लिक किया। अब क्या क्या और है सर जी, ज़रा सा हमें देखना चढ़ पड़ेगा, गौर से देखिएगा, और भी हैं हमारे पास। अब थोड़ा सा हमें क्या करना है, ये तो हो गया हमारा, अब इसको ओके कर देता हूँ मैं। अब ज़रा सा इधर की तरफ आइए, सपोर्ट की बात कर लें हम लोग थोड़ा सा। इसमें इतना ही है, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, जब ज़रूरत पड़ेगी थोड़ा सा इसमें करना है तो इसका जो है लैंडिंग टाइप में हम लोग डिसाइड कर सकते हैं। यहाँ से जाओ, ये देख लो, यहाँ पे मॉडल है, ये सब है, सेम ऑन रन, बराबर है क्या, ये सब जो है आपको बाद में बता दूंगा मैं, नो प्रॉब्लम। वैसा स्टेयरकेस आने दो, मैं इसके बारे में भी आपको बताऊंगा, ठीक है। तो अभी जो हम लोगों को शिफ्ट होना है वो इसमें होना है, यानी सपोर्ट में। अब यहाँ पर सपोर्ट कौन-कौन सा है तो ज़रा सा गौर कीजिएगा। सपोर्ट हमारा ये है, सपोर्ट जो दोनों साइड दिया गया है ना हमारा, ये वाला है सपोर्ट हमारा। You can see this one and this one, इसको सपोर्ट बोल सकते हो। ऐसे इसको टेक्निकल लैंग्वेज में स्ट्रिंगर बोलते हैं, ठीक है, S T R I N G E R. तो यहाँ पर उसी नाम से दिया जाएगा। You can see here support में आपको मिलेगा, क्या क्या मिलेगा, तो यहाँ पर देख लो आपको स्ट्रिंग, स्ट्रिंजर, स्ट्रिंगर लिखा हुआ मिलेगा आपको, ठीक है। यहाँ पे जाके देखिएगा, यू कैन सी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा दोनों साइड है स्ट्रिंगर क्लोज्ड। अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ, इसको क्लिक किया और यहाँ पे नन लेता हूँ, नन में जाने के बाद अप्लाई कर दो, ओके कर दो। ये देखिए सर जी आपका गायब हो चुका है, you know एक साइड से पूरी तरह से गायब हो चुका है, दिख रहा है।
ठीक है। फिर मैं जाता हूँ यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ, एडिट टाइप में गया, एडिट टाइप में जाने के बाद ये देखो यहाँ पर सपोर्ट में लिया। फिर आप क्या करते हो, लेफ्ट सपोर्ट, यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर भी अगर नन लेते हो तो नन ले लो, अप्लाई कर दो, ओके कर दो। ये देख लो इस तरह से आप पूरी तरह से गायब कर सकते हैं, you know, ठीक है। ये हो गया। फिर से वापस लाना है, आप इसको सेलेक्ट कीजिए, एडिट टाइप में जाइए और ये रहा टोटल हमारा सपोर्ट में। यहाँ पर जाने के बाद आपको क्या करना है, अगर ओपन रखना है ओपन रखिए। फिर लेफ्ट सपोर्ट में जाने के बाद आप ओपन रखना चाहते हैं ओपन रखिए, यहाँ पर भी ओपन रखिए। पहले था क्लोज्ड, अभी ओपन है। अब ओपन का मतलब ये होता है हमारा, देख लो ऐसा ऊपर नहीं रहेगा, सिर्फ नीचे की साइड में रहेगा आपका, ठीक है। यू कैन सी हियर, सिर्फ नीचे के साइड में रहेगा, ऊपर नहीं रहेगा। अगर फिर से लेता हूँ मैं, एडिट टाइप में जाता हूँ और यहाँ ओपन के बजाय हम क्या करते हैं, स्ट्रिंगर क्लोज ले लेते हैं, एक साइड क्लोज लिए तो देखिए क्या हुआ। सो फर्क देख लीजिएगा, ओपन में रखने से क्या होता है और क्लोज में रखने से क्या होता है। ये हमारा क्लोज है, ये हमारा ओपन है, ठीक है। क्लोज का मतलब दोनों साइड हमारा कवर रहेगा और ओपन का मतलब एक साइड यानी नीचे के साइड में रहेगा, ऊपर में नहीं रहेगा, ठीक है। इसको सेलेक्ट कीजिए, फिर से मैं एडिट टाइप में जाता हूँ। एडिट टाइप में जाने के बाद यहाँ पर क्लोज ले लिया। अभी जो पहला वाला है इसको आप, आई एम सॉरी है, एडिट टाइप में जाता हूँ, यहाँ से ये मैं क्लोज ले लेता हूँ, अप्लाई कर दीजिए, ये साइड भी आ गया। अब ज़रा सोचिएगा, कई बार आपने देखा है ऐसा होगा कि देखा ही होगा कि जो ये ऊपर में सपोर्ट लिया गया ना वो बीच में होता है, दोनों साइड खाली होता है। इस तरह से भी स्टेयरकेस होता है ना हमारे पास। तो ये जो सपोर्ट है हम लोग हटा सकते हैं और बीच में ले सकते हैं, एक ले सकते हैं, दो ले सकते हैं, तीन ले सकते हैं। तो देखिए उस तरह से भी यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है। ये revit है, बहुत सारे ऑप्शन है यहाँ पे। मैंने इसको सेलेक्ट किया, फिर एडिट टाइप में गया, फिर ज़रा सा सोचिएगा, ये देखो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे स्ट्रिंगर को ये मैं नन कर देता हूँ और यहाँ से भी मैं स्ट्रिंगर को नन कर देता हूँ, यानी ये हमारा राइट सपोर्ट है, ये हमारा लेफ्ट सपोर्ट है, दोनों को नन कर दिया। और देखो ये तो ऐसा आ गया भाई साहब, है ना, इट्स ओके. अब देखिए मैं क्या करता हूँ, राइज़र को भी आ, हटा देता हूँ। तो यहाँ जो है वो हमें राइज़र को हटाना पड़ेगा। देखिए यहाँ से मैं राइज़र को अनचेक कर रहा हूँ, ठीक है। थोड़ा ऑप्शंस को ध्यान में रखिएगा क्योंकि ये बहुत छोटे-छोटे चीज़ें हैं यहाँ पे।
मैं अप्लाई कर देता हूँ। तो ये देखो ये गायब हो गया पूरी तरह से, ठीक है। फिर से अगर आप राइज़र को ऑन करते हो, अप्लाई करते हो, फिर से राइज़र हमारा आ चुका है और राइज़र के लिए ओके कर दिया। अब यहाँ से आप ओके कर सकते हो, ठीक है। ओके करने के बाद ये देखो हमारा राइज़र गायब हो चुका है। अब देखिए यहाँ पर एक और ऑप्शन आपको दिखाई देगा सर जी, मैडम जी, और ये है हमारा मिडिल सपोर्ट। अब मिडिल सपोर्ट देखिए हमने राइट सपोर्ट हटा दिया है, लेफ्ट सपोर्ट हटा दिया है। आप ज़रा देखिए इधर मैंने राइट सपोर्ट को नन कर दिया है, लेफ्ट सपोर्ट को भी नन कर दिया है। अब आया मिडिल सपोर्ट, आई बात समझ में? अब मिडिल सपोर्ट को पहले ऑन कीजिए आप, ऑन करने के बाद अप्लाई कीजिए। ये देखो कैसा आ गया हमारा, ओके कर दीजिए इसको, यू कैन सी ये देखो हमारा इस तरह से भी कई बार हमारे पास स्टेयरकेस रहते हैं, ठीक है। और कई बार ऐसा भी होता है कि भाई हमें एक नहीं दो चाहिए होता है तो दो भी ले सकते हैं हम लोग, ऐसा कुछ नहीं कि इतना ही लेना है। फिर से मैं होम बटन पे क्लिक कर देता हूँ, you know. अब ज़रा सोचिए, इसको फिर से सेलेक्ट करता हूँ, एडिट टाइप में गया और देखिए यहाँ पे मिडिल सपोर्ट हमारा ऑन है। देखिए इसका साइज़ है पूरा 50 एम एम का है, विड्थ वगैरह सब कुछ, ठीक है। आप इसके डायमेंशंस भी चेंज कर सकते हैं, you know किधर गया हमारा 50 एम एम मतलब जीरो पॉइंट, ये आप चेंज कर सकते हो भाई। यहाँ पे मैं 1 कर देता हूँ, ओके। आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। ये देखिए थोड़ा सा बढ़ गया इसकी थिकनेस। अगर और चेंज करना है, पॉइंट टू का रखना है तो आप कर सकते हैं, यहाँ से पॉइंट टू का कर दो। ये देखिए उस पर ध्यान दीजिएगा, ये बढ़ जाएगा, दिख रहा है क्या, बढ़ गया ना। ओके कर दो। अब कितने चाहिए आपको, एक ही चाहिए या फिर दो चाहिए, तो यहाँ से आप बढ़ा सकते हो। ये अप, अपर एरो पे दो कर दीजिए, अप्लाई कर दीजिए। यू कैन सी हियर यहाँ पे दो आपके आ चुके हैं, ठीक है। आ, इतने मोटे मोटे ले रहे हो, दो की ज़रूरत नहीं है, है ना। तो आप इस तरह से भी रख सकते हैं। आप इसको सेलेक्ट कीजिए, एडिट टाइप में जाइए, मिडिल सपोर्ट है, यहाँ से मैं पॉइंट, ये जो दिया गया है इसको मैं चेंज कर देता हूँ थोड़ा सा। ये देखिए विड्थ हमने पॉइंट ट्वेंटी मीटर का ले लिया है, तो यहाँ से मैं पॉइंट वन का कर देता हूँ, यानी तो थोड़ा सा पतले पतले हो जाएंगे। और ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद सपोज यहाँ से मैं तीन लेता हूँ, you know तीन किया और यहाँ से अप्लाई किया, यू कैन सी हियर. तो आप यहाँ से तीन भी ले सकते हो, दिख रहा है ये, it's very simple very easy. अब ज़रा सा इस तरह के मैंने इसमें तो अप्लाई कर दिया है। अब ज़रा देखता हूँ मैं कि बाकी के स्टेयरकेस में क्या इफेक्ट पड़ेगा। मैं लेवल वन में चला जाता हूँ और लेवल वन में जाने के बाद फिर से जैसा पुराने स्टाइल में हम लोग लेते थे उस तरह से स्टेयरकेस लूँगा। ये लिया, यहाँ पे क्लिक किया, सेंटर से नहीं हम राइट से लेंगे और राइट पे यहाँ पे क्लिक किया और क्लिक करने के बाद ये रहा। फिर से मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, फिर से मैं ऐसा ले लिया। अब यहाँ ओके करेंगे। अब ओके करने के बाद ज़रा देखिएगा सर जी, यहाँ पे थ्री डी में चाहिए तो दिख रहा है आपको जो सेटिंग हमने उस पर किया था उसी तरह से यहाँ पर भी आ गया। हालांकि ये हर जगह पर वैलिड नहीं होगा, इस तरह से देखिए ये तो फेल हो जाएगा टेक्निकली ना। बट ये ऐसा क्यों हुआ पता है आपको? ऐसा इसलिए हुआ कि हमने यहाँ पर डुप्लीकेट लेना था, है ना। डुप्लीकेट लेके अगर हम करते तो सिर्फ इसी स्टेयरकेस में हमारा मॉडिफिकेशन होता, ओके ना। अगर हम एक बार उसमें कर दिया है तो आप जो भी स्टेयरकेस आप लीजिएगा वो सारे स्टेयरकेस बिल्कुल इसी टाइप में आने वाले हैं, क्योंकि वो जो मॉडिफिकेशंस हमने किया है वो सब में अप्लाई हो गया है, ठीक है। हमने डुप्लीकेट लेके नहीं किया है, ओके। अगर किसी पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट को, जैसे कि वॉल को करना रहता था तो हम लोग वॉल का डुप्लीकेट करते थे ना, पिछले लेक्चर्स में लिए हमने। एक विंडो को एडिट करना है तो हम लोग एक विंडो को डुप्लीकेट करते थे, डोर को लेते थे तो डोर को डुप्लीकेट करते थे, है ना, और वॉल को लेते थे तो वॉल का डुप्लीकेट करते थे। नहीं तो उस टाइप के जितने भी ऑब्जेक्ट्स होते हैं सबका प्रॉपर्टीज चेंज होता है, ठीक है। तो इसी तरह से स्टेयरकेस में भी हमारा आ गया। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ सर्कुलर की, यू कैन सी हियर, मैं ऐसे कुछ लिया तो उसी तरह से यहाँ पर भी आएगा। और मैं अगर एक में जाके किसी भी तरह से प्रॉपर्टीज़ को बदल दूं तो तीनों के तीनों में प्रॉपर्टीज़ चेंज हो जाएगा। ये देख लीजिए आप, इसमें देखिएगा ज़रा सा कैसा आ रहा है, इट्स वेरी नाइस, कितना कमाल का है यू नो, है ना, बिल्कुल कितना कमाल का है you know. ये देख लो, नो प्रॉब्लम। तो इस तरह से आप हर तरह का आ, ये स्टेयरकेस ले सकते हैं। अब ज़रा सा एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, ये जो नोज़ है हमारा, है ना, you know, ये जो नोज़ है आप इसको भी चेंज कर सकते हैं। मैंने शायद उसके बारे में आपको नहीं बताया है, थोड़ा सा वो ऑप्शन रह गया लगता था। चलिए देखते हैं। मैं ये तीन नहीं करता, मैं सिर्फ एक करता हूँ। देखिए मैंने एक को सिलेक्ट किया, एडिट टाइप में गया और यहाँ तीन के बजाय मैं क्या करता हूँ, एक करता हूँ। याद रखिए ये हमारा मिडिल सपोर्ट है, इसको चेक मार्क किए करेंगे तभी ये सब ले सकते हो। ये देख लो हमने एक लिया तो सारे स्टेयरकेस में एक एक का आ गया है, यू कैन सी हियर. आई बात समझ में? ये देख लो बीच में है सिर्फ ओनली वन, ठीक है। अगर आप दो करते हो, एडिट टाइप में जाऊंगा, सीढ़ी को सेलेक्ट करना ज़रूरी है हमारे लिए क्योंकि पता नहीं चलेगा ना कि किसका हम प्रॉपर्टीज़ बदल रहे हैं। फिर यहाँ पर एडिट टाइप में जाएंगे, दो कर देता हूँ और यहाँ से अप्लाई कर दिया तो वो सारी चीज़ें सारे स्टेयरकेस में अपडेट हो जाएंगी। देख लीजिए यहाँ पर भी दो आ गया है, यहाँ पर भी आपका दो दो आ गया है। आई बात समझ में? अब जिस चीज़ के लिए मैं यहाँ पर फिर से आया था उसको थोड़ा एडिट कर देता हूँ। मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, एडिट टाइप में गया। एडिट टाइप में जाने के बाद ज़रा हम लोगों को नोजिंग लेंथ के बारे में देखना है। नोजिंग लेंथ यहाँ पे हम लोगों को नहीं मिलेगा, रन टाइप में जाना होगा। रन टाइप में जाने के बाद ओके कीजिए और हमारा किधर है भैया नोजिंग, या ओके देख लो यहाँ पे जो हमारा है ये नोजिंग लेंथ दिया हुआ है। जैसा कि मैंने बताया था ना कि बाबा ये ट्रेड से थोड़ा जो बाहर निकला हुआ रहता है उसको हम नोजिंग लेंथ बोलते हैं। तो उसको देखो यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो दिया हुआ है। आई बात समझ में? तो हमें जो है इसको चेंज करना चाहिए, यानी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव का रख सकते हो, है ना। तो यहाँ से मैं हटा दिया, ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो फाइव कर देता हूँ, मीटर में है क्योंकि इसलिए तो मैं थोड़ा सा अप्लाई कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। ये देखिएगा तो थोड़ा सा हमारा ये देखो बाहर निकल के आ गया, you know आप देख रहे होंगे तो थोड़ा सा ये हमारा बाहर निकला हुआ है। ये देखो बाहर निकला हुआ है थोड़ा सा, है ना। ये देखो बाहर निकला हुआ है ना थोड़ा सा। पहले क्या था, बिल्कुल भी नहीं था, है ना, ज़ीरो था। अभी अगर आप फिर से जाते हो, सेलेक्ट कर लो एडिट टाइप, और ये हम यहाँ पर जाएंगे, रन टाइप में जाना है और आपको इस बटन पे क्लिक करना है। ज़ीरो पॉइंट किधर गया नोजिंग लेंथ, zero point zero zero five के बजाय ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव कर देता हूँ मैं। अप्लाई कीजिए, ये देखो थोड़ा और निकल गया हमारा, you know, ठीक है। तो इस तरह से हर जगह पर निकलेगा, ऐसा नहीं कि एक ही में निकलेगा। ये देखो थोड़ा सा इधर से भी निकल गया ज़्यादा, इधर से भी निकल गया ज़्यादा, you know. तो इस तरह से आप उसको बढ़ा सकते हैं, you know. और मैं क्या करता हूँ, थोड़ा सा जो ट्रेड है हमारा उसको ऑन करता हूँ। फिर से मैंने इसको सेलेक्ट किया, फिर एडिट टाइप में जाऊँगा, फिर रन टाइप में जाऊँगा। रन टाइप में, I am sorry, construction में जाने के बाद रन टाइप, और यहाँ पे क्लिक कीजिए। आ, मेरा ट्रेड तो ऑन है बट राइज़र को भी थोड़ा सा ऑन कर देता हूँ। अगर मैं इसको गायब कर दिया तो ये तो पूरा गायब हो जाएगा, है ना। राइज़र को ऑन कर देता हूँ, ट्रेड को भी ऑन करता हूँ। अप्लाई किया मैंने और ये देखो हमारा राइज़र आने के बाद आपको पता चलेगा कि बाबा कितना बाहर निकला हुआ है। सो you know ये तो कुछ ज़्यादा ही हो गया है। हम इसकी थिकनेस भी कम कर सकते हैं, you know ये जो ऊपर है ना, ऊपर ये क्लिक करूँगा मैं, यहाँ से एडिट टाइप में गया और एडिट टाइप में जाने के बाद देख लो ये रहा रन टाइप, और रन टाइप में जाने के बाद ओके करूँगा।
ठीक है, यहाँ से मैं इस इस बटन पे क्लिक करूँगा, ओके नहीं करना है, सॉरी। 0.05 यहाँ पर दिख रहा है, मैं यहाँ पर 0.025 कर देता हूँ, you know 0.025 का कर दिया और अप्लाई करके देखता हूँ। देन देखो कितना पतला हो गया। तो आप इसको चेंज कर सकते हैं। नोजिंग लेंथ थोड़ा सा मैं कर देता हूँ कम, 0.05 है, इसको भी मैं 0.025 कर देता हूँ, 0.025 और इसको अप्लाई कर देते हैं। ये देख लो, फिर ये भी कम हो गया। तो ये जो पैरामीटर्स थे, हम छोटा छोटा चीज़ मैंने बताया है आपको, है ना, ये सारी चीज़ें हमने क्लियर कर लिया है। ओके, रेलिंग का सेटिंग मैं बाद में बताऊंगा। ओके, ये देख लो कितना कमाल का आ गया हमारा। It's very nice, very simple, easy to use, easy to understand. Okay, I hope ये सारी चीज़ें आपको समझ में आई होंगी।